प्रश्न एक, निम्नलिखित में से प्रत्येक का व्युत्क्रम ज्ञात करें। व्युत्क्रमों के उचित भिन्न, विषम भिन्न एवं पूर्ण संख्या के रूप में वर्गीकृत करें। तो प्रश्न पहला, तो प्रश्न पहला का ए, तो प्रश्न पहला का ए का पहला है पाँच बटा सात। तो पाँच बटा सात का पहले व्युत्क्रम लिखना है। तो पाँच बटा सात का व्युत्क्रम हो जाएगा सात बटा पाँच। देखिए व्युत्क्रम मतलब जो हर है वो अंश बन जाएगा और जो अंश है वो हर बन जाएगा, ठीक है। तो पाँच बटा सात का व्युत्क्रम हो गया सात बटा पाँच। अब देखिए यहाँ पे अंश बड़ा है और हर छोटा है, तो इसको क्या कहेंगे? इसको कहेंगे विषम भिन्न। तो इसको हम इस तरह लिख देंगे विषम भिन्न। इसको क्या कहेंगे? विषम भिन्न, ठीक है। जब अंश बड़ा हो और हर छोटा हो, यानी हर से अंश बड़ा हो, तो उसको क्या कहेंगे? विषम भिन्न। तो इस तरह भी लिखना है इसको। अब दूसरा, दूसरा में है एक बटा आठ। तो एक बटा आठ का पहले हम व्युत्क्रम लिखेंगे। तो एक बटा आठ क्या बन जाएगा? आठ बटा एक। तो बटा में एक लिखे या ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो बस आठ लिख देंगे। तो आठ क्या है? तो आठ, आठ है पूर्ण संख्या। आठ क्या है? पूर्ण संख्या। तो इस तरह कॉमा दे करके हम लिख देंगे यहाँ पे पूर्ण संख्या। तो इस तरह हो गया दूसरा। अब तीसरा, तो तीसरा प्रश्न है बारह बटा सात, बारह बटा सात। तो पहले इसका व्युत्क्रम लिखते हैं। तो व्युत्क्रम यानी जो हर है जो अंश बन जाएगा और जो अंश है वो हर। तो सात बटा बारह, तो सात बटा बारह क्या है? सात बटा बारह है। अब देखिए यहाँ पे अंश छोटा है हर से, अंश हर से छोटा है, तो ये है उचित भिन्न। क्या है? उचित भिन्न। तो इसको हम लिख देंगे उचित भिन्न। प्रश्न चार, प्रश्न चार है तीन बटा चार। तो तीन बटा चार का पहले हम व्युत्क्रम लिख देते हैं। तो तीन बटा चार का व्युत्क्रम हो जाएगा चार बटा तीन। तो चार बटा तीन में देखिए अंश बड़ा है हर से, अंश बड़ा है हर से, तो क्या हो जाएगा? विषम भिन्न हो जाएगा। तो इसको लिखेंगे विषम भिन्न।
विषम भिन्न। प्रश्न पाँच, प्रश्न पाँच में है दो पूर्णांक एक बटा तीन, दो पूर्णांक एक बटा तीन। तो इसको हम पहले पूर्णांक तोड़ लेते हैं, तो तीन दूना छः, छः एक सात बटा तीन हो जाएगा। तो सात बटा तीन क्या है, यहाँ भी अंश बड़ा है हर से, तो यह भी हो गया विषम भिन्न। तो विषम भिन्न, माफ कीजिएगा यहाँ पे पहले व्युत्क्रम इसका लिखना है, उसके बाद ही विषम भिन्न या उचित भिन्न लिखना है। तो देखिए पूर्णांक तोड़ने पे कितना आया सात बटा तीन, तो इसका हम व्युत्क्रम लिखेंगे तो क्या हो जाएगा तीन बटा सात हो जाएगा। तीन अंश है तो तीन हर है तो अंश बन जाएगा, सात अंश है तो हर बन जाएगा, यानी तीन बटा सात। तीन बटा सात क्या है, उचित भिन्न है कि विषम भिन्न है? यहाँ पे अंश छोटा है हर से, अंश छोटा है हर से, तो क्या हो जाएगा उचित भिन्न। तो इसको हम लिख देंगे उचित भिन्न, इसका उत्तर हो जाएगा उचित भिन्न। ठीक है, तीन बटा सात उचित भिन्न। तो पहले सबका व्युत्क्रम लिख देना है और उसके बाद विषम भिन्न है कि पूर्ण संख्या है कि उचित भिन्न है, ये सब लिख देना है यहाँ पे। प्रश्न पहला का बी, नीचे दिए गए रिक्त स्थानों की पूर्ति करें ताकि दिए गए कथन सत्य हो। तो प्रश्न पहला का बी अब हल करेंगे। नीचे दिए गए रिक्त स्थानों की पूर्ति करें ताकि दिए गए कथन सत्य हो। तो यहाँ पे जो रिक्त स्थान दिया है उसको भरना है। तो लिखेंगे यहाँ पे प्रश्न बी का पहला, तीन बटा पाँच गुना खाली स्थान है यहाँ पे बराबर एक है। तो तीन बटा पाँच गुना, तो तीन बटा पाँच को किस भिन्न से गुना करें कि एक आ जाए। तो देखिए यहाँ पे गुना का चिन्ह है, ठीक है, यहाँ पे गुना का चिन्ह है, तो तीन बटा पाँच को इसके व्युत्क्रम से गुना करने पे एक आएगा, तो यहाँ पे भरेंगे पाँच बटा तीन। क्या भरेंगे, पाँच बटा तीन। ठीक है, तो ये हमेशा याद रखना है कि किसी भी भिन्न को अगर उसी का व्युत्क्रम से गुना किया जाए तो कितना आएगा, एक आएगा। तो प्रश्न पहला का उत्तर हो जाएगा पाँच बटा तीन। अब देखिए दूसरा, दूसरा में है इस तरह दिया हुआ है डब्बा गुना यानी खाली स्थान दो बटा पाँच बराबर एक, तो एक लाना है। तो देखिए यहाँ पे दो बटा पाँच है, तो दो बटा पाँच का व्युत्क्रम क्या होगा, पाँच बटा दो। तो हम यहाँ पे भर देंगे पाँच बटा दो। तो पाँच बटा दो यानी दो बटा पाँच का व्युत्क्रम से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा, क्योंकि देखिए दो से दो कट जाएगा, पाँच से पाँच कट जाएगा। उसी तरह यहाँ पे तीन से तीन कट जाएगा, पाँच से पाँच कटेगा तो एक आएगा। तो व्युत्क्रम से गुना करेंगे। तीसरा दो बटा तीन गुना तीन बटा दो बराबर, अब यहाँ पे देखिए दो बटा तीन गुना तीन बटा दो है, यानी दो बटा तीन का व्युत्क्रम है तीन बटा दो, तो एक आएगा, क्योंकि तीन से तीन कट जाएगा, दो से दो कट जाएगा तो एक आएगा। तो प्रश्न तीन इस तरह हल करेंगे। प्रश्न चार, प्रश्न चार, तो प्रश्न चार में है दो पूर्णांक एक बटा दो गुना खाली स्थान बराबर एक, तो इसका उत्तर होगा, अब देखिए दो पूर्णांक एक बटा दो, तो दो पूर्णांक एक बटा दो को हम लिख सकते हैं, देखिए दो पूर्णांक एक बटा दो यानी पूर्णांक तोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, दो दूनी चार, चार एक पाँच, पाँच बटा दो, तो पाँच बटा दो गुना इस तरह है, ये प्रश्न इस तरह है, ठीक है, पाँच बटा दो गुना खाली स्थान बराबर एक, क्योंकि यहाँ पे दो दूना चार, चार एक पाँच, पाँच बटा दो हुआ पूर्णांक तोड़ने पे, तो इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा, दो बटा पाँच, यानी यहाँ पे कितना भरेंगे, दो बटा पाँच, तो इसका उत्तर हो जाएगा दो बटा पाँच, दो बटा पाँच। तो दो पूर्णांक एक बटा दो गुना दो बटा पाँच बराबर एक आएगा। प्रश्न पाँच, खाली स्थान गुना तीन पूर्णांक एक बटा दो बराबर एक, तो तीन पूर्णांक एक बटा दो, देखिए इसका पूर्णांक तोड़ेंगे तो तीन दूना छः एक सात बटा दो आएगा। इसको पूर्णांक तोड़ने पे तीन दूना छः, छः एक सात, सात बटा दो, तो सात बटा दो का व्युत्क्रम से गुना करेंगे तभी एक आएगा, तो दो बटा सात हम यहाँ पे भरेंगे। यहाँ पे कितना भरेंगे, दो बटा सात, कितना भरेंगे, दो बटा सात।
प्रश्न छः, तो प्रश्न छः है पाँच बटा सात गुना सात बटा पाँच बराबर खाली स्थान। तो पाँच बटा सात का व्युत्क्रम है सात बटा पाँच, तो क्या आएगा उत्तर? गुना करने पे एक आएगा, क्योंकि व्युत्क्रम से गुना करने पे एक आता है। तो इस तरह हम प्रश्न बी का पूरा हल कर लेंगे। तो पहला का उत्तर होगा पाँच बटा तीन, दूसरा का पाँच बटा दो, तीसरा का एक, चौथा का दो बटा पाँच, पांचवा का दो बटा सात और चौथ छठा का एक।